नमस्कार दोस्तों, एक और चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को बड़ा झटका लगता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं इस चुनाव में Congress भारतीय जनता पार्टी से आगे निकल रही है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें, केरला लोकल बॉडी का चुनाव हुआ था, जिसके नतीजे सामने आ रहे हैं। अब तक के जो रुझान सामने आ रहे हैं, उसमें भारतीय जनता पार्टी यानी भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व वाली एनडीए को बड़ा झटका लगता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं इसी के साथ ही Congress और सत्ताधारी पार्टी सीपीएम को बहुत बड़ा फायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है। भारतीय जनता पार्टी अब तक के रुझानों में तीसरे नंबर की पार्टी बन रही है, जबकि Congress पार्टी भारतीय जनता पार्टी से काफी आगे निकल चुकी है। जी हाँ दोस्तों, कौन सी पार्टी कितनी सीटों पर आगे चल रही है और कितनी सीटें जीत चुकी है, एक एक कर आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन इससे पहले अगर आपको भी लगता है कि हमारे देश में जितने भी चुनाव होते हैं सभी चुनाव निष्पक्ष तरीके से होनी चाहिए और मतों की काउंटिंग भी निष्पक्ष तरीके से होनी चाहिए, अगर आप भी इस बात से सहमत हैं तो अपनी राय कमेंट कर जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो पर अपना एक लाइक जरूर दें, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमारे मेहनत का असली फल है। साथ ही इस वीडियो को शेयर भी करें। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, केरला नगर निगम चुनाव की काउंटिंग चल रही है। अब तक के जो रुझान सामने आए हैं उसमें भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व वाली एनडीए पिछड़ती हुई दिखाई दे रही है। वहीं अब तक के रुझानों में सत्ताधारी पार्टी सीपीएम के नेतृत्व वाली एलडीएफ सबसे आगे चल रही है। वहीं Congress ने एनडीए को पछाड़ते हुए दूसरे स्थान पर पहुंच गई है। जहां आपको बता दें, राज्य निर्वाचन आयोग के मुताबिक अभी विशेष मत पत्रों सहित डाक मत पत्रों की गिनती पहले चल रही है और ईवीएम के वोटों की गिनती इसके बाद की जाएगी। लेकिन अब तक जो रुझान सामने आए हैं उसमें भारतीय जनता पार्टी सबसे पीछे चल रही है। जी आपको बता दें, केरल नगर निकाय चुनाव के इक्कीस हजार आठ सौ तिरानवे वार्डों के लिए तीन चरणों में चुनाव हुए थे। आपको बता दें, केरल में छह नगर निगमों, नौ सौ इकतालीस ग्राम पंचायत, चौदह जिला पंचायत और सत्तासी नगर पालिकाओं सहित बारह सौ स्थानीय निकाय चुनाव में कुल इक्कीस हजार आठ सौ तिरानवे वार्डों के लिए आठ दिसंबर, दस दिसंबर और चौदह दिसंबर को तीन चरणों में चुनाव हुए थे। चुनाव आयोग के मुताबिक तीनों चरणों में एवरेजन पचहत्तर प्रतिशत के लगभग मतदान हुआ था। हालांकि आपको बता दें, केरल में लेफ्ट के गढ़ में सेंध लगाने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने बड़ा दाव खेला था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का यह भी दाव काम नहीं आ रहा है। भारतीय जनता पार्टी ने निकाय चुनाव में छह सौ बारह अल्पसंख्यक समुदाय के प्रत्याशियों पर दाव लगाया था, जिनमें पाँच सौ ईसाई समुदाय से हैं और एक सौ बारह उम्मीदवार मुस्लिम समुदाय के हैं, लेकिन फिर भी भारतीय जनता पार्टी का यह दाव काम आता हुआ नहीं दिख रहा है। जी हाँ दोस्तों, रुझानों में एनडीए, Congress नेतृत्व वाली पार्टी और यूडीएफ कितनी कितनी सीटों पे आगे चल रही है, सबसे पहले आपको बताते हैं। सबसे पहले ग्राम पंचायत की 941 सीटों की बात करें तो सीपीएम नेतृत्व वाली एलडीएफ 941 में से 504 सीटों पर आगे चल रही है। इस बार एलडीएफ को 45 सीटों का नुकसान होता हुआ दिखाई दे रहा है। पिछली बार के चुनाव में पाँच सीटों पर एलडीएफ ने जीत हासिल की थी। वहीं Congress नेतृत्व वाली यूडीएफ की बात करें तो 941 सीटों में से यूडीएफ के खाते में यानी 375 सीटों पर यूडीएफ आगे चल रही है। इस बार 10 सीटों पर Congress नेतृत्व वाली यूडीएफ आगे चल रही है, जबकि पिछली बार तीन सौ पैंसठ सीटें ही जीतने में कामयाब हुई थी। वहीं भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व वाली एनडीए की बात करें तो एनडीए 941 सीटों में से 24 सीटों पर आगे चल रही है, जबकि पिछली बार के चुनाव में एनडीए को 14 सीटों पर जीत मिली थी। इस बार एनडीए 10 सीटों के बढ़त के साथ आगे चल रही है। वहीं अदर के खाते में पिछली बार 13 सीटें गई थी। इस बार 941 सीटों में से 34 सीटों पर अदर आगे चल रही है। इस बार 21 सीटों का चेंज हुआ है। ब्लॉक के एक सौ बावन सीटों की बात करें तो यहाँ पर एलडीएफ 110 सीटों पर आगे चल रही है। इस बार एलडीएफ को 20 सीटों का फायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि पिछली बार एलडीएफ ने 90 सीटों पर जीत दर्ज की थी। वहीं Congress नेतृत्व वाली यूडीएफ को पिछली बार इकसठ सीटें मिली थी। इस बार Congress नेतृत्व वाली यूडीएफ एक सौ बावन सीटों में से बयालीस सीटों पर आगे चल रही है, जबकि पिछली बार के मुताबिक 19 सीटों का इस बार नुकसान होता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं एनडीए एक सौ बावन सीटों में से एक भी सीट पर लीड नहीं बना पाई है। हालांकि पिछली बार के चुनाव में भी एनडीए को एक भी सीट नहीं मिली थी। वहीं अदर एक सौ बावन सीटों में से एक भी सीट पर लीड नहीं कर रही है, जबकि पिछले चुनाव में अदर के खाते में एक सीट गई थी। वहीं डिस्ट्रिक्ट की चौदह सीटों की बात करें तो इन चौदह सीटों में से एलडीएफ, वहीं जिले की चौदह सीटों की बात करें तो इन चौदह सीटों में से एलडीएफ नौ सीट पर आगे चल रही है। इस बार एलडीएफ को पिछली बार के तुलना में दो सीटों का फायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है। पिछली बार एलडीएफ ने सात सीटों पर जीत दर्ज की थी। वहीं Congress नेतृत्व वाली यूडीएफ चौदह में से पांच सीटों पर आगे चल रही है। हालांकि इस बार यूडीएफ को दो सीट का नुकसान होता हुआ दिखाई दे रहा है। पिछली बार Congress नेतृत्व वाली यूडीएफ ने सात सीटों पर जीत दर्ज की थी। वहीं इस चौदह सीटों में से एनडीए के खाते में अब तक यानी एनडीए एक सीट पर भी लीड नहीं बना पाई है। वहीं अदर भी जीरो जीरो ही चल रही है। हालांकि पिछली बार भी एनडीए और अदर को यहाँ पर एक भी सीटों पर जीत नहीं मिली थी। वहीं म्युनिसिपल की छियालीस, छियासी सीटों की बात करें तो इन छियासी सीटों में से सीपीएम नेतृत्व वाली यूडीएफ अब तक तैतालीस सीटों पर आगे चल रही है, जबकि इस बार यूडीएफ को दो सीटों का फ़ायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है। पिछली बार यूडीएफ इकतालीस सीटों पर जीत दर्ज की थी। वहीं Congress नेतृत्व वाली एलडीएफ के खाते में यानी सैंतीस सीटों पर एलडीएफ आगे चल रही है, जबकि पिछली बार एलडीएफ चौवालीस सीटें जीतने में कामयाब हुई थी। इस बार सात सीटों का नुकसान होता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं एनडीए की बात करें तो एनडीए भी छियालीस सीटों में से दो सीट पर लीड बनाई हुई है। इस बार एनडीए को यहाँ पर एक सीट का फ़ायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि पिछली बार एनडीए ने छियासी सीट में से एक सीट पर जीत दर्ज की थी। वहीं सबसे ज़्यादा फ़ायदा अदर को होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि अदर पिछले चुनाव में एक भी सीट नहीं जीत पाई थी। इस बार छियासी सीटों में से चार सीट पर अदर लीड बनाई हुई है। वहीं कारपोरेशन की छह सीटों की बात करें तो इन छह सीटों में से एलडीएफ तीन सीट पर आगे चल रही है। हालाँकि इस बार एलडीएफ को एक सीट का नुकसान होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि पिछली बार चार सीट पर एलडीएफ ने जीत दर्ज की थी। वहीं छह सीट में से Congress नेतृत्व वाली यूडीएफ के खाते में यानी तीन सीट पर यूडीएफ आगे चल रही है। पिछली बार यूडीएफ के खाते में दो सीट गई थी, इस बार यूडीएफ को एक सीट का फ़ायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है। हालाँकि यहाँ के छह सीटों में से एनडीए और अदर एक भी सीट पर लीड नहीं बना पाए हैं। आपको बता दें, Congress नेतृत्व वाली यूडीएफ भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व वाली एनडीए को ज़बरदस्त टक्कर दे रही है। अब तक रुझानों के मुताबिक Congress नेतृत्व वाली यूडीएफ दूसरे नंबर की पार्टी बनकर उभरती हुई दिखाई दे रही है। वहीं सत्तारूढ़ पार्टी सीपीएम नेतृत्व वाली एलडीएफ पहले नंबर की पार्टी बनकर उभरती हुई दिखाई दे रही है। हालाँकि भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व वाली एनडीए पिछड़ती हुई ग्राम पंचायत के चुनाव में चौथे नंबर की पार्टी बनती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पर ग्राम पंचायत में एनडीए अदर से भी पिछड़ती हुई दिखाई दे रही है। हालाँकि आपको बता दें, कुछ देर में ही इसके नतीजे सामने आ जाएँगे, लेकिन अब तक के जो फाइनल नतीजे सामने आए हैं उसके मुताबिक एलडीएफ ने सात वार्डों में जीत दर्ज कर ली है। वहीं Congress नेतृत्व वाली यूडीएफ को अब तक एक सीट पर जीत मिली है और एनडीए को तीन सीट पर जीत मिली है। वहीं आपको बता दें, Congress ने ईवीएम पर सवाल उठाए हैं। Congress के महापौर उम्मीदवार एन वेणुगोपाल ने कहा है कि यह एक सुनिश्चित सीट थी, मैं यहाँ पर कभी नहीं हार सकता था, लेकिन क्या हुआ, पार्टी में कोई समस्या नहीं थी, वोटिंग मशीन में समस्या थी। यही भारतीय जनता पार्टी का जीत का कारण हो सकता है। उनका कहना है कि मैंने अभी तक वोटिंग मशीन के मुद्दे के साथ अदालत जाने का फैसला नहीं किया है। उनका कहना है कि क्या हुआ इसकी जांच करेंगे। आपको बता दें, Congress के महापौर उम्मीदवार एन वेणुगोपाल भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार से एक वोटों के अंतर से चुनाव हार गए हैं। इसको लेकर उन्होंने वोटिंग मशीन पर सवाल उठाया है। हालाँकि आपको बता दें, अब तक के जो रुझान सामने आए हैं उसमें सत्ताधारी पार्टी यानी सीपीएम नेतृत्व वाली एलडीएफ सबसे आगे चल रही है, वहीं Congress नेतृत्व वाली यूडीएफ दूसरे नंबर पर चल रही है और एनडीए चौथे नंबर की पार्टी बनती हुई दिखाई दे रही है। हालांकि आपको बता दें, अभी काउंटिंग जारी है, इसके नतीजे आने में कुछ घंटे लग सकते हैं, लेकिन जैसे ही फाइनल नतीजे आएंगे वैसे ही हम आपके सामने फाइनल नतीजों को लेकर आएंगे।